Hello dear students and parents, देखिए इस ईयर वापस LNMIIT के एडमिशन्स प्रोसेस अब स्टार्ट हो गया है, तो उसी पे इस ईयर का वीडियो लेके मैं आपके सामने हाजिर हूँ। आप लोगों को जब जानकारी होगी कि इस चैनल पे एक्चुअली LNMIIT से रिलेटेड जितने वीडियोस मैंने बनाए हैं उन पे मुझे व्यूअरशिप एक्चुअली बहुत ज़्यादा मिली है और वो वीडियोस एक्चुअली बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुए हैं। तो जैसा आप देखेंगे बेसिकली चार वीडियो मेरे पुराने इस LNMIIT से रिलेटेड चैनल पे आपको मिलेंगे, जिन पे सब पे आपको बहुत काम की इन्फॉर्मेशन मिलेगी। देखिए कॉलेज मुझे स्टार्टिंग से बहुत पसंद है, जिन्होंने वीडियोस नहीं देखे हो डेफिनेटली उनको गो थ्रू कीजिएगा। क्यों पसंद है मैं बहुत बार रीज़न बताता हूँ, वापस एक बार बताता हूँ। मेरे जितने भी स्टूडेंट्स वहाँ गए हैं all are doing really really good. सबके Placements देखें, कंपनी प्रोफाइल्स देखें, जॉब प्रोफाइल्स देखें, ऑल आर एक्सट्रीमली वेल। देखिए लास्ट वीडियो जो मैंने लास्ट ईयर शूट किया था मेरे एक स्टूडेंट के साथ, आपको फोटो में नजर आ रहा होगा, वो himself is now working in Slice Bangalore and he is, मतलब उसका खुद का पैकेज भी बहुत अच्छा है। I don't want to disclose exact amount but the packages here are absolutely wonderful. तो देखिए इस वीडियो में वापस से वही चीज़ अपन डिस्कस करेंगे बेसिक कॉलेज के बारे में और प्लस प्लेसमेंट सीजन इस बार का भी कैसा रहा और एडमिशन्स का क्या-क्या प्रोसीजर यहाँ पे रहेगा, सारी बातें इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगी। देखिए एडमिशन पोर्टल फर्स्ट मार्च से स्टार्ट हो चुका है। देखिए जो यहाँ पे यूजी एडमिशन्स होते हैं, यूजी में कुछ तो बीटेक कोर्सेज हैं, बीटेक में जो मेरी तरफ से रिकमेंडेड कोर्सेज हैं कि आप डेफिनेटली ज्वाइन करें अगर मिलता है ऑप्शन, अगर आपको मतलब अज्यूमिंग कि अदर IITs NITs के ऑप्शन को अपन थोड़ा साइड करेंगे तो एक तो आपका होता है बेसिक कंप्यूटर साइंस CSE जिसे कहते हैं, एक यहाँ है CCE, उसको आप CSE की तरह ही ट्रीट करें, थोड़ा सा करिकुलम ज़्यादा चैलेंजिंग होता है बट इट्स ओके। और ECE, इन तीन ब्रांचेस तक आपको मिलती है तो डेफिनेटली आपको लेना चाहिए। साथ में मैकेनिकल भी है, वहाँ से भी बच्चे ठीक करते हैं, बट यूजुअली मैं उन तीन ब्रांचेस फर्स्ट थ्री के लिए ही कहूँगा कि they are highly recommended. Plus कुछ फाइव ईयर इंटीग्रेटेड कोर्स भी हैं, बहुत लिमिटेड सीट्स हैं, शायद दस दस सीट्स टोटल हैं। वो है BTech plus M Tech in computer science and electronics and communication engineering. देखिए इनके जो एडमिशन्स मोड है, एक तो रेगुलर मोड है, मैं उसी पे फोकस करूंगा जो JEE MAIN एग्जाम की परफॉर्मेंस के बेसिस पे आपको मिलता है। एक एनआरआई स्टूडेंट्स वगैरह के लिए एक डासा मोड है और एक डायरेक्ट मोड होता है बोर्ड टॉपर्स के लिए। तो यहाँ भी अपना discussion we will restrict ourself to the regular mode. और रेगुलर मोड में आपको पता है JEE MAIN का जो आपका परसेंटाइल स्कोर है उसी के बेसिस पे एडमिशन देते हैं, बट हाँ फॉर्म आपको अलग से भरना पड़ता है। ये सेंट्रलाइज काउंसलिंग में शामिल इंस्टीट्यूट नहीं है, अप्लीकेशन आपको अलग से करना पड़ेगा, वरना वो स्कोर आपका यहाँ काम नहीं आएगा। तो रेगुलर मोड के जैसा मैंने कहा फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं फर्स्ट ऑफ मार्च से, fifteenth of May last date अभी टेंटेटिवली दी है, depending on the schedule definitely वो रिजल्ट आने के बाद भी कुछ टाइम तक ये JEE MAIN का ओपन करते हैं। हर बार थोड़ी सी डेट्स बढ़ती हैं, बट फिर भी अगर आपने मन बना लिया है सेशन वन में आपकी परसेंटाइल ठीक आई है। हाँ, परसेंटाइल की भी मैं आपको एक बेसिक आइडिया दूँ। देखिए एग्जैक्ट कट ऑफ्स आपको पुराने वीडियोज़ में मिलेंगी, बट फिर भी एक राउंड अबाउट आइडिया आपको देता हूँ। कंप्यूटर साइंस और सीसीई के लिए 96 प्लस परसेंटाइल है तब आप होपफुल हो सकते हैं, और ईसीई के लिए ऑलमोस्ट 94 95 परसेंटाइल प्लस हैं तो आप होपफुल रह सकते हैं। तो अगर ये परसेंटाइल आपकी सेशन वन में आ चुकी है तो अपने आप को सेफ रखने के लिए आप इसका फॉर्म ज़रूर भर दीजिए। जैसा मैं पहले भी कहता हूँ, यहाँ का सी एस डिपार्टमेंट और Placements डेफिनेटली बहुत अच्छे हैं। फटाफट से टोटल सीट्स जान लेते हैं। देखिए 240 सीट्स हैं BTech in computer science and engineering की, साथ में कुछ और स्पेशलाइजेशंस भी वहाँ आगे जाके आपको मिलेंगे, बट बेसिकली पहले बीटेक सी एस ई आपको रहेगा 240 सीट्स, 120 सीट्स हैं सी सी ई के अंदर, 150 सीट्स हैं ई सी ई के अंदर, 60 सीट्स हैं मैकेनिकल के अंदर, और 10 10 सीट्स जैसा मैंने कहा BTech plus MTech dual degree programs integrated जो हैं उनमें ये सीट्स आपकी रहेंगी। देखिए इस इंस्टीट्यूट का जो मुझे सबसे अच्छा पॉइंट लगता है, despite being a private college एक भी सीट ये कोई मैनेजमेंट या कैपिटेशन फ़ी के थ्रू नहीं देते हैं। सारे एडमिशन्स फेयर होते हैं। That is the thing that I like about this institute. देखिए एप्लीकेशन ऑनलाइन आपको इन्हीं की वेबसाइट पे करनी है, इनके एडमिशन पोर्टल पे, और आपको बोला गया है यहाँ पे एक non refundable non adjustable application fee है टू थाउजेंड रुपीज़। और आज महिला दिवस भी है, महिलाओं को हर फॉर्म में थोड़ी छूट मिलती है। सो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए fee thousand rupees and for the male candidates the fee is rupees two thousand. केवल यहीं से आपको भरना है और किसी मोड से एप्लीकेशन नहीं करनी है, ठीक है। तो ये एक मेन चीज़ है कि आपको फॉर्म ज़रूर भरना है और इसी पोर्टल के थ्रू भरना है। देखिए काउंसलिंग प्रोसेस के बारे में बता दें, काउंसलिंग वगैरह सब कुछ ये जो सीट अलॉटमेंट है ऑनलाइन रहता है। कट ऑफ हर राउंड के बाद आते हैं और इसको सिंपली कहते हैं कि जो भी कट ऑफ के अंदर आप आ गए हैं एक बार, तो प्रोविजनल फ़ीस सबसे पहले आपको पच्चीस हज़ार रुपये जमा करानी होती है। अगर वो आप जमा नहीं कराएंगे तो आप सीधे से आउट हो जाते हैं प्रोसेस से। हाँ, वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जो आप जमा कराएंगे वो आपकी फर्स्ट ईयर फ़ी में एडजस्ट डेफिनेटली की जाएगी। तो वो अलग अलग स्टेजेस पे आपका रहेगा। देखिए राउंड वन में थोड़ी कट ऑफ ज़्यादा आती हैं, धीरे धीरे वो राउंड में के साथ साथ कम होती हैं, हर जगह आपको पता है यही सिचुएशन होती है। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, फॉर्म भरते हुए ही आपसे ये ब्रांच और प्रोग्राम प्रेफरेंस यहाँ पे पूछते हैं, उसको ढंग से भरिएगा। तो जैसे मेरी तरफ से सजेस्टेड जो प्रेफरेंस ऑर्डर है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, C S E, C C E C E and then अगर आप चाहें तो फाइव ईयर कोर्सेज भी भर सकते हैं। एंड इन द लास्ट आपकी इच्छा है कॉलेज यही आपको पसंद है, मैकेनिकल, उसकी कट ऑफ थोड़ी लोअर साइड पे रहती है, वो फिर आप भर सकते हैं। दो मैं रिकमेंड नहीं करता, उसकी जगह है एक्सपेक्ट की और कोई ऑप्शंस आपको कहीं प्रॉपर सी एस के मिले तो उन्हें लेना शायद ज़्यादा मुनासिब हो। बट हाँ, कॉलेज कल्चर, कोडिंग कल्चर वो सब डेफिनेटली बहुत अच्छा है और मैकेनिकल वाले स्टूडेंट्स भी अच्छा कर रहे हैं, ऐसा स्टूडेंट्स ने मुझे अपडेट और, अ, मतलब रेगुलरली दिया है।
ओके, देखिए पुराने प्लेसमेंट स्टैट्स आपको वीडियोस में पुराने मिलेंगे। रिसेंट जो टू ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री बैच जो पास आउट हो रहा है, ग्यारह फरवरी तक का अपडेटेड डेटा इन्होंने वेबसाइट पे लिखा है। उसमें हाईएस्ट पैकेज जो है that is fifty point nine six lakhs, average आ रहा है fifteen point seven nine which is a very good. And जो मीडियन, देखिए एवरेज से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आजकल median, median package is thirteen point six five lakhs which is very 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 good for LNMIIT, मतलब किसी भी इंस्टीट्यूट के लिए it's really really good offer. Total students जो अभी तक प्लेस हुए हैं that are three forty seven, total job offers जो इस ईयर अभी तक आए हैं दैट इज थ्री नाइन्टी वन। इससे जस्ट पहले वाले बैच की बात करें ट्वेंटी ट्वेंटी टू बैच की, वहाँ हाईएस्ट पैकेज वन सी आर भी एक स्टूडेंट ने अटेन किया है, ऐसा लग रहा है जो डेटा बता रहा है इनका। लास्ट ईयर एवरेज फोर्टीन पॉइंट थ्री थ्री था, तो आपको भले हाईएस्ट पैकेज इस ईयर कम दिख रहा है but average is definitely increasing. Similarly the median is also increase, the last year the median was twelve point eight four lakhs. Number of students last year जो प्लेस हुए थे फोर सिक्सटी वन, टोटल जॉब ऑफर्स वर फाइव फिफ्टी। जो लास्ट फुल Placements हुए थे उनमें ऑलमोस्ट ninety eight point seven one percent registered students का जॉब ईजिली लगा था। इससे पहले वाले ईयर्स में भी देखेंगे तो वही है। तो ओवरऑल आप देखेंगे median package, average package, percentage placement, everything is increasing, मतलब जो कि बहुत ही बहुत ही बढ़िया है। तो देख लीजिए अगर जो मैंने आपको परसेंटाइल्स बताई हैं, यूजुअली नाइन्टी फाइव के अराउंड या नाइन्टी फाइव से नाइन्टी सेवन परसेंटाइल के ब्रैकेट में आप आते हैं तो definitely it is a very very good option. College की लोकेशन भी बड़ी अच्छी है, आपको सिटी भी अच्छी मिलती है और कॉलेज का एटमॉस्फेयर भी बहुत अच्छा है कोडिंग एंड एवरीथिंग के अकॉर्डिंग। बाकी डिटेल्स आपको जो इससे जस्ट पहले मैंने आपको वीडियो बताया था, देखिए लिंक वापस से मैं ऊपर आपको शेयर कर देता हूँ, उस वीडियो को आप डिटेल देखिए, वहाँ मैंने सारी बातें आपको पहले ही बता रखी हैं। So I don't want to sound repetitive, आप बेटर उन वीडियोस के साथ इसको कोरिलेट कीजिएगा, ठीक है। तो अगर इस रेंज में आपका है तो डेफिनेटली इसका फॉर्म भरिए। और भी कोई आपकी क्वेरी हो तो आप पुराने वीडियोस के क्वेरी बॉक्स भी सर्च कर सकते हैं, नई क्वेरी यहाँ पे शूट आउट कर सकते हैं। I and my students will try to answer it to the best of our knowledge. Okay, that's for now, all the best.